इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है Propomit. Propomit हमारे साथ मेट्स फार्मा की कंपनी का प्रोडक्ट है और ये आपको इंटरनेशनली किसी भी फार्मेसी में आसानी के साथ मिल सकता है। जेनेरिक नेम की बात कर ले तो इसमें जो ड्रग्स शामिल है उसका नाम है propofol. Propofol हमारे साथ एनेस्थीसिया के ड्रग है, यानी ये बंदे को सेडेट करता है। हमारे साथ पेशेंट्स की जो सर्जरीज होती है तो उनको सेडेट करवाने के लिए, उनको ताकि उनको दर्द महसूस ना हो, उनके लिए हम इस ड्रग को यूज़ करते हैं। Propofol के Dose की बात कर ले तो ये ten M ten M G पर एम एल की Dose में आती है। साथ में अगर हम बात कर लें इसकी यूजेस की तो ये एनेस्थीसिया के इंडक्शन के लिए भी यूज़ होता है, साथ में मेंटेनेंस के लिए भी यूज़ होता है। इंडक्शन का मतलब है कि एक बंदे को सेडेट करवाना, यानी कि वो बिल्कुल ही एक्टिव हालत में है और उनको एनेस्थीसिया हम स्टार्ट करवाते हैं तो उनको इंडक्शन कहा जाता है। और फिर उस उस एनेस्थीसिया को मेंटेन रखने के लिए, यानी कि जो हमारे हमें जितना वक्त एनेस्थीसिया रिक्वायर्ड है उसको मेंटेन रखने के लिए भी हम इस ड्रग को देते हैं। इंडक्शन के Dose की बात कर लें तो ये हमारे साथ टू से लेकर two point five M G पर के जी के हिसाब से देते हैं। और साथ में अगर मेंटेनेंस की तो ज़ीरो पॉइंट वन से zero point two K G M G पर के जी के हिसाब से हम देते हैं। अगर आप यहाँ पर देख लो तो ये Dose इंतहाई कम है, यानी ज़ीरो पॉइंट वन या, या ज़ीरो पॉइंट टू मिलीग्राम बहुत ही कम Dose है। अगर ये Dose ज़्यादा होता है तो इससे मुख्तलिफ साइड इफ़ेक्ट सामने आ सकती हैं। तो आप ना ये मेडिसिन कभी भी अपने तरफ से इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि एक प्रॉपर एनेस्थीसियोलॉजिस्ट या डॉक्टर ही इस्तेमाल करेगा। अगर साइड इफ़ेक्ट्स की हम बात कर लें तो इसमें बंदे को हाइपोटेंशन काज हो सकता है या उनको सांस लेने का मसला या एपनिया हो सकती है, मतलब कि उसकी सांस बिल्कुल गायब हो जाती है, वो सांस ले ही नहीं पा सकता, बंदे की मोमेंट्स ख़त्म हो सकती है। और साथ में जो इंजेक्शन की साइट है जहाँ पर हमने उनको ये इंजेक्शन लगाया हुआ है वहाँ पर उनको सूजन होती है, बर्निंग फील होता है, जैसे कि वो जगह जल रहा है। साथ में हमारे साथ इसमें हाइपरटेंशन भी कभी-कभी होता है, स्किन पर रैशेज आ सकते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पर हार्ट की रिदम जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है, कभी हार्ट रेट ज़्यादा होती है तो कभी हार्ट रेट कम हो जाती है। ये कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात कर ले तो देखो कि ये हाइपर सेंसिटिविटी में बिल्कुल ही कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। जिन जिन बंदों को एलर्जीज हैं, चाहे वो एग्स से हो या फ्लावर से हो या साथ में सोयाबीन वगैरह से हो, तो इस एलर्जी के हालत में ये नहीं देनी, क्योंकि इससे बंदा एनाफाइलेक्टिक शॉक में जा सकता है, यानी कि उसकी जो बिल्कुल हाइपर मतलब उसकी ब्लड प्रेशर वगैरह सब ड्रॉप हो सकते हैं और ये एक बिल्कुल ही ख़तरनाक हालत होती है। साथ में प्रेगनेंसी में भी आपने ये मेडिसिन नहीं देनी। अगर प्रेगनेंसी में आप देना चाहते हैं तो अपने गायनेकोलॉजिस्ट से ज़रूर मशवरा कर लें और उसके मशवरे के बगैर ये मेडिसिन कभी इस्तेमाल न करें।